देखा भाई साहब, मोदी ने महिलाओं को गैस सिलेंडर पर 200 रुपए की राहत दी है।
हाँ देखा भाई साहब, बैंक ने मोदी के दोस्त Subhash Chandra को लोन पर 5000 करोड़ रुपए की राहत दी है।
भाई साहब,
अबे चुप, क्या हुआ?
क्या बताऊं भाई साहब, मोदी जी ने हमें कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा।
अरे ये तो पुरानी बात है, अभी बताओ ना हुआ क्या है, रो क्यों रहे हो?
अरे देखा नहीं आपने, मोदी जी ने 200 रुपए गैस सिलेंडर सस्ता कर दिया।
हाँ, जब वोट लगी घटने तो तोहफे लगे बटने, लेकिन इसमें रोने वाली कौन सी बात है?
अरे भाई साहब, हम लोग इतने सालों से गांव और मोहल्ले के लोगों को महंगाई के फायदे गिनवा रहे थे, लोगों को बता रहे थे कि कैसे महंगे सिलेंडर और महंगे महंगे पेट्रोल डीजल से देश का विकास हो रहा है। लोग हमारी बात पर भरोसा भी करने लगे थे, लेकिन अब पार्टी ने उन्हीं लोगों को सस्ते सिलेंडर के फायदे गिनवाने के लिए बोला है।
<laughs>
ऐसे ही, ऐसे ही लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में हमारा मजाक उड़ा रहे हैं।
तो बुरा क्यों मान रहे हो? अपने व्हाट्सएप के दोस्तों को समझाओ कि ये 200 रुपए की खैरात बांटने से निराश मत हो। उनको बताओ कि मोदी जी सिलेंडर महंगा करके पहले ही जनता से लाखों करोड़ रुपए की वसूली कर चुके हैं। अगर चुनाव जीतने के चक्कर में ये थोड़ा वापस देना पड़ा तो क्या दिक्कत है? अरे अपने व्हाट्सएप ये दोस्तों को बताओ कि अभी पेट्रोल डीजल की लूट तो जारी है, कच्चे तेल के रेट लगातार सस्ते होते जा रहे हैं और मोदी जी पेट्रोल डीजल के रेट लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। उनको बोलो कि अगर मोदी जी ने आम आदमी को 200 रुपए का फायदा दिया तो क्या हुआ, बड़े-बड़े उद्योगपतियों को भी तो 7.5 लाख करोड़ रुपए का फायदा दिया है, उनके कर्जे माफ किए हैं।
क्या बात कर रहे हो भाई साहब, ये कब हुआ? हमें तो पता ही नहीं चला।
तुम लोगों को तो ये भी पता नहीं चला था कि मोदी ने गैस सिलेंडर के रेट 400 से बढ़ाकर 1200 रुपए कर दिए। कर्ज माफी की बात सुन, मोदी सरकार ने अभी संसद में बताया है कि पिछले 9 साल में चौदह लाख छप्पन हजार करोड़, कितना? चौदह लाख छप्पन हजार करोड़ रुपए का जो लोन है वो माफ कर दिया। इसमें से 7.5 लाख करोड़ रुपए लोन बड़े-बड़े उद्योगपतियों का है।
भाई साहब, उसे लोन माफ करना नहीं, उसे राइट ऑफ करना बोलते हैं।
हाँ, राइट ऑफ। तो ये किसानों का, दुकानदारों का, छोटे व्यापारियों का, लोन लेके बच्चों को पढ़ाने वाले माँ-बाप का, कर्जा लेकर मकान बनाने वाले मिडिल क्लास का, उनका भी राइट ऑफ करवा दो। वो मोदी के दोस्त ज़ी न्यूज़ के मालिक Subhash Chandra का भी Loan Wright Off हुआ है।
या माफ किया गया है?
नहीं नहीं, उसको तो हेयर कट बोलते हैं।
<laughs> वाह, 5000 करोड़ रुपए का हेयर कट। बैंक ने 6500 करोड़ रुपए के लोन में से Subhash Chandra का 5000 करोड़ रुपए का लोन माफ कर दिया। इतना महंगा हेयर कट। लेकिन Subhash Chandra की जगह कोई गरीब आदमी, कोई किसान, कोई मिडिल क्लास होता तो 50,000 रुपए लोन के चक्कर में भी बैंक वाले उसकी गर्दन कट कर देते। किसानों की तो बैंकों में बड़ी-बड़ी फोटो लगा दी जाती है और उनके नीचे लिख दिया जाता है डिफॉल्टर। और Subhash Chandra हेयर कट, बड़े-बड़े उद्योगपति राइट ऑफ।
तो आप इतनी टेंशन क्यों ले रहे हो भाई साहब? ये तो बैंक के पैसे हैं, उसकी मर्जी, जो चाहे करे।
हाँ, बैंक ने तो अपनी ब्रांच में मशीन लगा रखी है पैसे बनाने की। अब ये बैंक का नहीं, आम आदमी का पैसा है, तेरा और मेरा पैसा है। तुझे क्या लगता है ये जो चंद्रा जैसे लोगों के हजारों करोड़ रुपए लोन माफ होते हैं या माल्या और मोदी जैसे लोग रुपया लेकर भाग जाते हैं, बैंक इसकी भरपाई अपनी जेब से करती है? नहीं, ये पैसा हम ही लोगों से वसूला जाता है। याद कर, कुछ साल पहले तक बैंक की सारी सर्विसेज लगभग मुफ्त होती थी, लेकिन अब पैसे जमा करवाओ तो इतने रुपए कटेंगे, पैसे निकलवाओ तो इतने कटेंगे, एटीएम इतनी बार इस्तेमाल करोगे तो इतने रुपए लगेंगे, एटीएम रखने के इतने लगेंगे, क्रेडिट कार्ड रखने के इतने लगेंगे, फलानी सर्विस इतने रुपए, उसके ऊपर जीएसटी इतने रुपए, इतना सर्विस चार्ज और उसके ऊपर अलग से चार्ज। खुद के अकाउंट से खुद के पैसे निकलवाने के भी रुपए देने पड़ते हैं। चंद्रा के बाल कटने के रुपए तुम लोगों की जेब काट कर वसूले जाते हैं।